कर गई क्यों बेवफाई। एक बार एक लड़का और लड़की थे मिले। चलने लगे उनके प्यार के सिलसिले। लड़का अपने जान से भी ज्यादा उस लड़की को प्यार करने लगा। उसकी छोटी छोटी बातों पर मरता था। लड़की भी दिखाती थी कि वह उसी से प्यार करती है, लेकिन लड़के को यह नहीं पता था कि वह सिर्फ उसकी दौलत पर मरती है। लड़का अपने घर से काफी पैसे चुरा लेता था लड़की को घुमाने फिराने के लिए। ऐसे ही बीतते बीतते कई साल गुजर गए। लड़के के घर की हालत बहुत ज्यादा बिगड़ गए थे। लड़के के माँ को कुछ बड़ी बीमारी हो गई और बाप के व्यापार में भी मुसीबत आ पड़ी थी। घर में सब पैसे पैसे के मोहताज थे। हालत बिगड़ने के बाद भी बाप ने बेटे को कुछ भी नहीं बताया, सब राज ही रखा। एक दिन लड़की ने लड़के से महंगे तोहफे की फरमाइश की। लड़का मना नहीं कर पाया और लड़की को तोहफे के लिए हाँ कर दिया। लड़के ने घर आकर अपने बाप से पैसे मांगे। घर के हालत बहुत बिगड़ जाने की वजह से बाप ने अपने बेटे को पैसे देने से मना कर दिया कि उनके पास अभी पैसे नहीं हैं। लड़के को लगा कि उसका बाप उससे झूठ बोल रहा है। उसने फिर चोरी करने का फैसला किया। बाप ने कुछ पैसे मांगी थी लोगों से उसके माँ के इलाज के लिए और बेटे ने सारी पैसे उड़ा दिए ऐश करने के लिए। लड़के ने एक महंगा तोहफा खरीदा उस लड़की के लिए, लेकिन बदकिस्मती से वह तोहफा उससे बीच रास्ते में ही गुम हो गया। इधर माँ की हालात बिगड़ने लगी और बाप भी बहुत चिंतित था। उधर जब लड़की ने लड़के को देखा मुंह को लटकाए हुए तो वह समझ गया कि लड़का उसके लिए कोई भी तोहफा नहीं लाया होगा। लड़की ने उसकी बात को बहाना बता दिया और इतना कहकर लड़के से अपना हाथ छुड़ा लिया। उस लड़के के सामने ही वह चली गई किसी और के साथ और लड़का वही सर पर हाथ रखकर बैठा रहा। थक हार जब देर रात को लड़का घर लौट आया तब देखा कि उसके घर में बहुत भीड़ हो चुकी थी। भीड़ देखकर वह घबरा गया। घर में घुसते ही उसने देखा कि उसका बाप एक तरफ बैठा हुआ है और बहुत रो रहा है। और इधर देखा तो उसकी माँ सोई हुई थी अर्थी पर। लड़का पागलों की तरह चिल्लाने लगा और कह रहा था कि कोई तो बता तो मेरी माँ की मौत की वजह। इतने में लड़के के सारे दोस्त वहां आए और उसे थाम लिया और दोस्तों ने बताया कि उसकी माँ की मौत कैसे हुई थी। उससे कहा कि कुछ पैसे तुम्हारे बाप ने बचाए रखे थे तुम्हारी माँ के इलाज के लिए, पर वह पैसे चोरी हो चुके थे। उन पैसों की वजह से तुम्हारे माँ का इलाज नहीं हुआ और तुमने अपनी माँ को खो दिया। इतना सुनते ही लड़का पागल सा हो गया। वह कमरे में गया और उसने जहर खाकर अपनी माँ की तरह हमेशा के लिए सो गया। सुनो मेरे दोस्तों, ये कहानी हमें क्या सिखाती है? मोहब्बत है कितनी अंधी यह सिखाती है। करो मोहब्बत उसी से जो तुम्हारे हालात को समझे। माँ बाप को छोड़ मोहब्बत में न बनो अंधे। उम्मीद करता हूँ आपको यह इमोशनल लव स्टोरी कर गई क्यों बेवफाई जरूर पसंद आई होगी और अगर पसंद आए तो शेयर जरूर करिए और इसी तरह के और भी लव स्टोरीज या अन्य कहानियां पढ़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।